इस लेक्चर इस बाउट इस्पिसल एकनॉमिक जोन विशेश आर्थिक छेत्र एस एजड प्रेजेंटेड बाई मी अभिसेख चित्रांस इंपोर्टन टॉपिक है सलेवस में मेंस के टॉपिक में क्लियरली मेंसन क्या हुआ होता है इस्पिसल एकनॉमिक जोन और उसके साथ साथ भी इंडिया में एकनॉमिक डवलाप्मेंट को समझने के लिए ये एकनॉमिक डवलाप्मेंट को प्रमोट करने के लिए किस प्रकार क के अंदर एक छोटा सा इन क्लेव जैसा कि वेन डाइग्राम में दिखाया गया है तो जो बड़ी सरक्ल है वो रिप्रेजेंट कर रहा है कि इसको इंडिया को और उसके अंदर छोटा सा छेदर इसपेसाल एकोनॉमिक जोन इसको इंडिया की गवर्मेंट अपने इस सेजेट पॉलिसी के थुरू टोटली फॉर्ण टेरिटरी कंस्डर कर लेती है सबसे एजी तरीका है इसको समझने का इसमें होगा यह कि टैक्स से उसको छूट मिल जाएगी गवर्मेंट को जो फिसकल पॉलिसी है वो रेस्ट आफ कि इसेजेट के लिए डिफ्रेंट होगी कोई भी बैंक की ब्रांच अगर इस एरिया में इसी जडवाले में open होती है तो माल लिजा कि वह बैंक की कैसी है फॉर20 प्रेंग की ब्रांच है as compared to scattered part of India तो इंडिया के अलग-अलग part में scattered हो इंडिस्ट्री उससे कहीं जादा easy है government के लिए एक limited area में जिसको आप SEZ के तरह डिक्लियर कर रहे हैं वहाँ पर infrastructure की better availability ensure कर पाना कुछ-कुछ examples दिये हैं कांडला SEZ, कोचीन SEZ, मदरास SEZ विसाखा पटना में SEZ, ETC next है तो ये 2000 के आसपास से 2000 के येर से ही government ने SEZ establish करने start कर दिये ऐसा नहीं कि इससे पहले effort नहीं किया गया 1965 में भी EPZ के नाम से कांडला को develop किया गया और इस तरीके से ये कह सकते हैं कि EPZ जो कांडला का है वो precursor है इस SEZ वाले concept का चाइना में SEZ का concept बहुत broadly develop हुआ 1979 के बाद से और उसके साथ साथ में उसकी open door policy ने चाइना के जो आज आप economic growth देख रहे हैं ये सब इन ही कुछ initiatives का combination है तो 2000 से लेकर के 2006 तक foreign trade policy के अंतरगत SEZ विशेस आर्थिक छेतर इस्थापित होते चले गए और वो operational थे इंडिया में फिर भी ऐसा लगा कि कुछ है कि ऐसा structure create के जाए by act कि उसके पास empowerment जादा हो एक organized way में आप उसको समझ सकें तो Parliament ने Special Economic June Act पास किया 2005 में जो implement होता है 2006 से और इसके साथ में ही government ने कुछ SEZ rules इसू किये कुछ नियाम बना करके इसू किये क्या क्या थे तो उसमें अगर देखें तो उससे समझने से पहले आप देखें क्यों requirement पड़ी SEZ की SEZ के बीना क्यों economic development उस time पे possible नहीं हो पा रहा था तो first है तो अगर आपको कोई भी company स्टार्ट करनी है कोई इंडस्ट्री स्टार्ट करनी है तो उसके लिए एक multiple clearances environment का अलग उसमें pollution का parameter अलग चेक कराना है वहाँ पर वो sustainable है कि नहीं स्टेट गवर्मेंट का अलग clearance सेंटर गवर्मेंट का तो multiple clearances achieve करने में एक week तो बहुत कम है मन्त और कई बार तो कई साल लग जाते थे और वो project की cost इतनी decide की आती थे उससे कहीं अधिक cost पे वो पहुंच जाता था inflation की कारण as a result वो project जितना finance करवाता था bank से वो finance उसको sufficient नहीं होता था start करने के लिए और वो start project में convert होता जिससे कि उस company owner के पास capacity नहीं बच जाती थी कि वो bank का loan repay कर सके और bank भी उससे loan नहीं recover कर पाने condition में उसके पास भी NPA create होता चल जाता था तो कई सारे problems को एक साथ solve करने के लिए SCJ का concept सोचा गया जिसमें single window clearance का provision किया जा सके और जितना जल्दी से जल्दी project के concept से ले करके और उसके implementation तक के process को यतना shortcut किया जा सके उतना better है second infrastructure facilities were soddy and well below world standards in India किया तो पूरे इंडिया में जहां जहां पर आपने इंडेस्ट्री स्टेवलिस करने का effort किया उन सारे ही जगों पर जो infrastructure था वह बहुत वीक था और government पूरे इंडिया में एक साथ infrastructure अच्छा इंसे और कर भी नहीं सकती जो की capable हो sustainable development के लिए industries के जबकि एक limited area में develop कर पाना short duration में possible है थेर्ड फिस्कल रिजिम वास अनिस्टेबल इसके साथ में government के बदलते हुए rules टैक्स के relation में वह भी effect डालते थे industries के उपर कि कोई भी एगर foreign investor है या इंडिया का खुद का investor invest करने का सोच भी रहे कि इंडिस्ट्री में तो यह त्योर नहीं है कि उस इंडिस्ट्री या उस sector पर कब government कितने percentage का tax rate change कर दे तो इन सब चीजों से free करने के लिए ऐसी ज़िए concept conceptualize किया गया जिसके अंतरगत इन सारे shortcomings को दूर करने का एफर्ट किया गया रोल्स में कुछ एक five points इस तरीके से mention किये गए कि procedure simplified होना चाहिए उस SEZ को develop करने का भी वहाँ पर unit को operate करने का भी और SEZ को maintain करने का भी और इसी तरीके से आपने SEZ के अंदर सब कुछ maintain करने के लिए proper SEZ board को establish किया सेकेंड है single window clearance देखा आपने पहले भी कि तो प्रॉब्लम आ रही थी कि multiple clearance लेना पड़ रहा था जिससे आपको यह यह concept सोचना पड़ा single window clearance time consuming activity को less time consuming activity में convert कर देगा और इससे फायदा यह होगा कि अधिक सदिक इंटर्पेनियोर यादिक सदिक इन्वेस्टर यह हिम्मत कर पाएंगे उस सेक्टर में इन्वेस्ट करनेगा थर्ड है single window clearance for matters connected to the central and state government government गवर्मेंट रेटेट जो भी matter थे उनको भी single window clearance system के through convert करना था इस rules में फोर्थ है simplified compliance procedure and documentation with a focus on self-certification जो document represent करने का तरीका था उसको भी simplified किया गया थीक वैसा ही समझ सकते हैं कि जैसे पहले किसी भी job के application के लिए यह कहीं भी form भरने के लिए जो college यह school के degree को आपको अटेस्ट करवाना पड़ता था किसी गस्टेट ऑफिसर से उस से गवर्मेंट ने चेंज करें कह दिया कि आप सेलफ अटेस्ट करके भी सम्मिट कर सकते हैं तो वो जो छोटा सा काम इतना टफ बना हुआ था वो कितना इजी हो गया यह इनिसीटिव लेते ही यही हुआ यहां इंडस्टी वालों के साथ भी कि इंडस्टीज ओपन करना चाह रहे हैं लेकिन उनका जितना भी डाकुमेंट है उनको बार बार वेरिफाई कराने के लेकिन फिलहाल आप इस प्रोजेक्ट को इनिसीट करने का परमिसन प्रवाइड कर दें तो यह भी हेलफुल था और लास्ट डिफ्रेंट मिनमम लेंड रिक्वार्मेंट्स फॉर डिफ्रेंट क्लासस आफ इस्पेसल एकनॉमिक जोन्स उसमें डिसाइड कर दिया गया कि कि अगराहिशन ना मिनमम लेंडल मिन झोगा किसी जैच Nous को शेफ़ी सर्विसस करेंगी वहाँ पर लेंड रिक्वार्मेंट कंब्यां होगा और जहां पर मैनुफएक्टर यर्ड्री इंडश्टरी दोमिनाट्री मेड्रेंट करेंगी वहां पर ल欸र का कर दा होगा यह कुछ 5 rules हैं SCZ rules इसके लाबा SCZ के approve होने का mechanism कैसा था तो कोई भी developer जो चाहता है कि उसको SCZ develop करना है वो state government के पास proposal submit करेगा state government उस proposal को 45 days के अंदर board of approval के पास send कर देंगे board of approval और कुछ नहीं बलकि एक 19 members का inter ministerial group है 19 members का और जैसे इसने approve किया approve करने के साथ ही वो area जहांपर वो developer SCZ develop करना चाह रहा है वो notified area के तरीके से जाना जाएगा इसके लाबा चाहे तो वो developer directly भी board of approval के पास यह proposal submit कर सकता है next है यह board of approval जो भी decision लेगा वो consensus से होगा इसका मतलब इसमें voting का partition नहीं करना है 100% लोग agree होंगे तो ही जाकर कि आप इसको implement कर सकते हैं या इसको notified area के से declare कर सकते हैं इस board का जो chairman होगा वो secretary rank का वेक्ती होगा department of commerce के तो department of commerce का secretary होगा जो board of approval का chair person होगा इसके साथ ही यही last point में लिखा हुआ है कि जैसे board of approval ने अपना approval दिया तो central government उस area को as a SEZ notify कर देगे next है क्या objective है SEZ establish करने का बहुत सारे objective है लेकिन उसमें से यह path जो है वो प्राइम है उसमें से first to create additional economic activity देश के अंदर कुछ और भी economic activities को promote करना यह पहला target इसका दूसरा to boost the export of goods and services सबसे major target ही है second वाला कि आपको export goods का और services का boost करना है promote करना है third obvious है to generate employment economic activity बढ़ेगी तो obvious है कि employment generate होगा इसके साथ साथ में एक ऐसा environment create करना fourth वाले point में जिससे कि domestic as well as foreign investment को promote किया जा सके और last fifth point जिसमें आपको infrastructure facilities भी develop करना है यह कुछ major objectives है SEZ के next है SEZ क्या क्या facilities provide करता है government अपने तरफ से किस तरीके से incentivize करती है कि SEZ का development proper हो सके first point है duty free import इस पे अगर कोई भी import किया गया तो यह माना जाएगा कि वह import SEZ पर है इसलिए उसमें कोई भी import duty or custom duty impose नहीं की जाएगी यहां तक कि जो domestic procurement भी होगा उस पर भी कोई tax नहीं लगाएगी government second है hundred percent income tax exemption तो starting के five year तक जैसे company establish हुई SEZ में उससे अगले पास साल तक उस company को कोई भी corporate tax कोई भी income tax वगरा पे नहीं करना है अगले पास साल तक वह अपने 50% को tax से बचा सकता है अपने 50% income को reinvest कर दिया हो उसी एरिया में सिर्फ तर तो इस तरीके से 15 साल का tax exemption का टैक्स से छूट लेने का एक provision decide किया गया SCZ policies के अंतर गया नेक्स्ट है minimum alternate tax को यहां से हटा दिया गया तो आपको पता है कि corporate tax का एक alternative है minimum alternate tax तो corporate tax companies के income पर लगता है और जितना company को profit हुआ उस पर government कई सारे exemptions provide करती है exemptions use करते करते अगर जिस तरीके से 30% का tax पहले लग रहा था अब तो government चेंज करके उसको 22% 22% 15% पर कर दिया है वह हम लोग देखेंगे नेस्ट किसी लेक्षर पर तो पहले कंडिशन के साब से माने जब concept discuss किया रहा था तो 30% corporate tax था अब अगर सारे exemptions को यूज करके सारी छूट को यूज करके company ने यह सो किया कि हमारी taxable income सिर्फ इतनी है और उस पर tax लगाने पर corporate tax लगाने पर government को जितना tax मिला वो उसके total profit का 18.5% से कम है तो government कहेगी कि आप से हम corporate tax ना लेकर के minimum alternate tax लेंगे और minimum alternate tax उसके total book profit का 18.5% होता है बीना किसी exemption के तो इस एरिया में minimum alternate tax को भी हटा दिया गया और इसके साथ साथ जो भी company यहां पर टेब्लिस होंगी वो central sales tax, service tax, state sales tax इन सबसे free होंगी अब इन सब को merge कर दिया गया GST में तो यहां पर IGST लगेगा तो लेकिन वो IGST जीरो rated होगा इसका मतलब यह सब sale purchase में SEZ के अंदर अगर GST पे कर दिया गया है जो पे करना पड़ेगा IGST के तरीके से तो पे करने के बाद जितना amount tax के तरीके से GST के तरीके से पेक किया गया government के पास जब यह receipt सो की जाएगी कि वो सब का सब transaction कहा हुआ है SEZ में तो government वो सारे tax का amount return कर देगा विसों कहते है जीरो rated tax अंदर GST नेक्स्ट है central और state approval के लिए इसको single window clearance के सुवधर दे दी गई उसके साथ next point import करने के लिए कोई भी license नहीं चाहिए तो एक बार आपने अप्रूब कर वा लिया कि हमारी company SEZ में establish होगी तो अपने आप आपको approval मिल गया इस बात से भी कि आप उसमें import भी कर सकते हैं नेक्स्ट है कुछ एक सेक्टर को छोड़ दें तो बांकि लगबख सारे सेक्टर में 100% FDI allow कर दिया गया ACZ में नेक्स्ट है no need for separate documentation of for customs and export import policy जैसे हमने देख लिया कि एक बार आपको अपनी company establish करने का मौँका मिल गया ACZ में तो आपको फिर से कोई नया documentation नहीं करना है export import policy के लिए next है क्या क्या challenges है ACZ के सामने तो जो domestic firm exist कर रही है पहले से उनको एक opportunity मिलेगी कि tax का benefit लेने के लिए वो अपना base shift कर सकते हैं it means branches तो उनकी अभी पूरे इंडिया में काम करेंगी बस वो अपना head office shift कर लेंगे कहां पर ACZ पर तो यह सो कर सकेंगे कि हमारी company चुकिए ACZ पर है तो हमारा जितना profit generate हो रहा है उसमें हम tax नहीं पे करेंगे शुरू के 5 साल तक अगले 5 साल तक हम 50% पर tax पे करेंगे और अगले 5 साल तक हम 50% reinvest कर रहा है तो फिर उसमें 50% tax से बचा लेंगे तो इस तरीके से यह tendency देखने को मिल सकती है second ऐसा हो सकता है कि ACZ जहां पर डवलप किया जा रहा है वह फर्टाइल लेंड हो फर्टाइल लेंड होने के कारण agricultural land में loss होगा और food security को भी खत्रा होगा इसके लाबा अगर आप किसी एक particular sector पर industries को डवलप करते हैं तो बचा हुआ इंडिया वह infrastructure से भी और industry के development से भी बाहर रह जाएगा इसको आप कहते हैं कि हो सकता है कि ACZ uneven growth को भी promote कर दे जिसके adverse effect देखने को मिल सकते हैं इसके लाबा जो water की requirement होगी ACZ में उसके लिए water divert करेंगे जो की water security के लिए भी खत्रा हो सकता है next ACZ pollution भी cause कर सकता है especially जब उसका untreated effluent release किया जाएगा आस पास के local water bodies में तो वो environment को भी adversely effect कर सकता है जिससे गुजरात के area में mangroves वगरा adversely effect हो सकते हैं fisheries वगरा जो coastal areas है वो effect हो सकते हैं तो एक note क्या है कि ACZ को promote तो करना है क्योंकि economic development के लिए ACZ एक अच्छा engine है लेकिन इस बात को assure करते हुए कि वो agriculture sector को खराब ना करें और साथ ही environment पर adverse effect ना create करें इसके लाबा और भी कई सारे challenges ACZ के सामने और ACZ फिलहाल as a concept replace कर दिया गया NIMZ के through national investment and manufacturing zone लेकिन फिर भी ACZ अभी news में था क्योंकि ACZ का जो export था वो बढ़ा हुआ दिखाई दिया तो हजारों के संक्या में proposal decide किये गये थे ACZ बनाने के लिए जिसमें कुछ 2.300 proposal को notified area में convert किया गया और उसमें से कुछी establish हो पाये इंडिया में लेकिन उसके बावजूद भी अच्छा perform कर रहे हैं यह फिलहाल नियुस में था दूसरी बात जितना कुछ फायदा ACZ डेक्लियर करने में किया गया था उसमें से हुआ यह कि ACZ mostly service dominated हो गया इसका मतलब ACZ में services की company जादा establish होने ल और इसके साथ साथ में जब आपने concept को replace किया या नया concept introduced किया NIMZ का उसमें compulsion कर दिया कि जो maximum proportion होगा वहाँ पर या कि फिर कम से कम इतना proportion quota decide कर दिया कि कम से कम इतना proportion तो आपको manufacturing companies का वहाँ पर रखना ही पड़ेगा इस तरीके से आप समझ सकते हैं ACZ को और आपके इस lecture में कितना ही next lecture में हम लोग जब भी NIMZ discuss करेंगे तो हम differentiate भी कर लेंगे कैसे अलग है concept ACZ का NIMZ से और क्या demerits थे ACZ के जो NIMZ ने cover किया थैंक य।